जै जोहार नमस्कार देरिक 36 कर चैनल देख रहें आप और 36 कर प्रदेश की आज की सभी प्रमुक बड़ी खबरों को एके करके हम आपको विस्तार से बताएंगे इससे पहले अगर आप 36 कर प्रदेश के हैं 36 कर समा चार ठीक इसी प्रकार लो जाना देखना चाहते हैं तो नीचे लाल कलर का सबस्काइब बटन दिया है जिसे दबा कर इस चैनल को आपको सबस्काइब करना है सबसे पहली बड़ी खबर है तीर कमान लेकर राजधानी पहुचे हजारों की संख्या में किसान गरिया बन से निकाली गई ट्रैक्टर रैली MSP पर फसलों की खरीदी की मांग की गई है दरसल सुक्रवार को गरिया बन से होते हुए हजारों किसान ग्रैपूर पहुचे केंद्र की सरकार के खिलाफ नारिबाजी करते हुए किसान ग्रैक्टर रैली निकालते हुए आगे बढ़े अलगलग ग्रामिड हिस्सों से सभी राजधानी में जुटने लगे दो पहर के वक्त सहर में इंडो स्टेडियम के पास किसानों की आम सभा का आयोजन किया गया क्रिसक संगठन के नेताओं ने इसको संबोधित किया इस प्रतरसन को ले करके किसान नेता तेजराम विद्रोही ने बताया कि केंदर सरकार के कृसी कानून वापस लेने का सिर्फ एलान किया गया है। काबजी तोर पर इसकी प्रक्रिया पूरी नहीं की गई है। किसान अब भी इसकी आसंका में है कि कहीं पिछले दरवाजे से क्रिसी कानूनों जैसे कोई नियम सरकार फिट से लागून ना कर दे। रायपुन में सविधान दिवस के मौके पर निकाली गई इस ट्रैक्टर रैली के बाद किसानों ने कहा कि अब MSP पर फसलों की खरीदी हो और इसकी गारंटी जहिए। क्रिसी कानून के विरोध में आंदूलन के दुरान 700 किसानों की जान गई है जिने सहीत का दरजा दिये जाने की भी मांग करी जा रही है। की कलेक्टर के 15 DSP के 30 पदों पर आसाथी साथ अन्य पदों पर भरतिया होनी प्रस्तावीत है। क्रिक योग्यता की बात करें तो ग्रेजवेट या फिर उसके समकक्ष योग्यता आपके पास होनी आवस्टक बताई गई है। के लिए बात करें तो DSP के लिए 21-28 साल बाकी अन्य पदों के लिए 21-30 साल की आयू सीमा निर्धारित है। धान खरीदी से पहले बवाल होता दिख रहा है। किसानों ने 5 घंटे तक रायपूर और देवभोर्ग मार्ग में किया चक्का जाम। कॉंग्रेसी बोले सरकार हमारी ही नहीं सुन रही है। दरसल 36 घंट में धान खरीदी भले ही एक दिसम्बर से होनी है पर बवाल पहले से ही मच गया है। गरिया बन में किसानों ने गौर घाट में नेशनल हाईवे 130 सी में जक्का जाम कर दिया। जिसके चलते 5 घंटे तक रायपूर देवभोर्ग मार्ग बन रहा। किसानों की मांग है कि गौर घाट में धान खरीदी केंदर खोला जाए और इस चक्का जाम में आसपास के 4 घंट के किसान सामिल हुए। किसानों के इस प्रदर्शन को कॉंग्रिस कारिकरताओं ने भी अपना समर्थन दिया है। यहाँ गौर घाट में नेशनल हाईवे 130 सी में सुभा 10 बजे से गोपालपूर डबनई देहर गुड़ा और सारी साथ हर्दी भाटा के सैक्डो किसान पहुचे थे। इसके बाद से किसान रोट पर बैट गए और प्रशासन के खिलाफ जमकर नारे बाजी करते दिखे। तो पूरा पैसा केंडर सरकार ही दे 60 अनुपात 40 का रेशियो आखिरकार क्यों है। प्रशान पहले इंद्रा आवास का नाम था जिसे बदल कर अब प्रधार मंत्री आवास कर दिया गेंगे। इसके लिए हमें रासी केंडर सरकार थे। रासी होगी तो हम देंगे गरीबों का मकान बनाएंगे। ये सभी बाते भी मुख्य मंत्री ने कही हुई है। और कही गई है साफ टेरेक्टर यहाँ पर मुख्य तोर पर इनकी ये बात है कि आखिरकार जो प्रधानमंत्री आवास योधना है इसका नाम प्रधानमंत्री के नाम पर है तो उनहीं को सारा पैसा दिया जाना चाहिए ये सभी बाते मुख्यमंत्री भूपेज बखेल का कहना है पुन्य के साथ अब इनाम मिलने वाला है सडक हाथसे में घायलों की मदद करने वालों को सरकार जो है इनाम के तोर पर कुछ रूपए देने वाली है दरसल बात करें कि अभी तक फिलहाल अगर मैं बात करू तो सडक हाथसों में घायलों की मदद करने वालों को अब सरका पत्र भी दिया जाएगा सड़क दुरगटना में घायलों का जीवन बचाने के लिए जनता को प्रेरित करने के उद्देश से इस योजना को सुरू किया गया है मालों हो की दुरगटना के बाद एक घंटे में घायलों को इलाज मिल जाता है तो कई मौतों को रोका जा सकता है वहीं आपको ये भी बताते चले कि रोज जो है चत्रिसगर में 34 आउसतन सड़क हाथसे होते हैं जिनमें हर दिन लगभग 39 लोग घायल हो रहे हैं दरसल प्रदेश में सड़क हाथसे में अगर मैं बात करूं जनवरी से 30 अक्टूबर 2021 के बीच कुल मिलाकर 304 दिनों में 449 लोगों की मौत हो चुकी है तो वहीं कुल 10,253 हाथसों में कुल मिलाकर 8,949 लोग घायल हो चुके हैं राज्य पुलिस मुख्याले से मिले आक्रों के अनुसार रोजाना ओसतन 34 सड़क दुरगटनाय हो रही है पूरे प्रदेश में इसमें ओसतन 39 लोग घायल हो रहे हैं जबकि गतवर्ष 2020 में कुल 9,277 हाथसों में 3,656 लोगों की मौत और 8,349 लोग घायल हुए थे यहां गतवर्ष की अपेक्षा 10,75 फीसद हाथसे हैं इसके लावा 21,09 फीसद मौत है और 7,06 फीसद घायलों में होने वाले ज्यादा हैं तो यह इसके लिए जो है सरकार ने एक बहतरीन जो यहाँ पर नियम है वो यहाँ पर लागो किया है कोई छेडे तो फिर उसके जो है यहाँ पर महिलाए नहीं छोड़ने वाली है चौरानवे, 89,19,0,16,7 पर महिलाए अपना सिकायत कर सकते हैं पिंक गस्त की टीम यहाँ पर फोरण इस पर एक्सल लेने वाली है दरसल रायपूर पुलिस ने महिलाओ की सुरक्षा के लिए ए यहाँ नए स्कूटर पर महिला पुलिस की टीम को महिला आयोकी अध्यक्ष किरण मही नाइक ने रवाना किया है इसके बाद टीम पंडरी, कटोरा ताला, मालवी रोड, गोल बाजार जैसे बड़े हिस्तों में जाकर के महिलाओ से मुलाकात कर रही है रायपूर के SSP प्रस साफधानियों के बारे में भी बताना है, हम मार्केट एरिया, सौपिंग मॉल, गर्स होस्टेल, कॉलिज में जाकर पुलिस का हेल्प लाइन नमबर भी बता रहे हैं, दरसले यहाँ पर एक नमबर जारी किया गया है, एक बार हम आपको फिर बता दें चाहते है, 9479190167 य हसदेव अरड्य की खदाने अब जो है बांगो बांध पर खत्रा बनने जा रही है, एक्टिविस्ट सुदीब बोले खनन बढ़ा तो जानकीर कोर्बा में सिचाई और पीने के पानी का संकट बढ़ जाएगा, दरसल हसदेव के जंगली इलाकों में मौजूद काले हीरे य हाली में इस हिस्से की बड़ी जो इस्टडी परेवराड और वन सरक्षण के लिए काम करने वाली दो संस्थाव ने यहाँ पर अध्यान किया है, इंडियन कॉंसिल ऑफ फोरेश्ट्री रिसर्च एंड एजुकेशन यानि की ICFRE और वाइल्ड लाइफ इंस्टिट्यूट इंडिया यानि की WII ने इन हिस्सों में अध्यान किया है, सामाजिक करेकरता और पेसे से वकील सुधीब स्रिवास्तों के दखल की वज़े से सुप्रिम कोट के कहने पर यहाँ पर अध्यान किया गया था, यहाँ पर स्रिवास्तों के मताबिक दोनों ही संस्थानों ने प्रदेश का सबसे बड़ा नुकसान होगा, हस्देव बांगो बांगो बांग की छमता पर भी असर होगा, पीने के पानी और सिचाई का संकट भी पैदा होगा, इससे कोरबा, रायकर और जानजगीर के बड़े हिस्ते के लोगों की परिसानिया बढ़ेंगी, ये जानते हु प्रदेश में लोगों की डिमांड आ रही थी, फ्लाइट की वजह से, क्योंकि हवाई आत्रियों के लिए राहत की खबर है, त्रिवेंद्रम के लिए पहली बार सीधी फ्लाइट एक दिसंबर से सुरह होने वाली है, शतिसगर के हवाई आत्रियों के लिए राहत की खबर ह वे अब सीधे से त्रिवेंद्रपूरम के लिए यहाँ पर उडान भर सकेंगे 36 पहली बार केरल से सीधे जुड़ रहा है परेटन फास्त और हर्बल कारोबार के लिए बड़ी संख्या में लोग इस फ्लाइट की मांग कर रहे थे इंडिगो एरलाइन्स की ओर से एक दिसम्बर से रायपूर त्रिवेंद्रपूरम रायपूर फ्लाइट सुरू की जा रही है भाजपा और CPI एक मंच पर सामने आ रहे हैं धान खरीदी केंद्र को लेकर के बस्तर में जबर्दस्थ प्रदर्शन किया जा रहा है चिंदगर में भारतिय जुनता पार्टी और जिला ध्यक्ष हूंगा राम मरकाम और CPI के नहेता हांदा राम के नेतित्तों में CPI और भाजपा ने धान खरीदी केंद्र को लेकर प्रदर्शन किया इस प्रदर्शन के अंतरगत चिंदगर ब्लॉक के गुडरा ग्राम पंचायत में धान खरीदी को लेकर किसानों ने चिंदगर चौक पर National Highway 30 को जाम करते हुए चक्का जाम किया किसानों का कहना है कि गुडरा में धान खरीदी केंद्र खोला जाए तो वही वर्तमान में धान खरीदी केंद्र कोडरी पाल अमचिंदगर में बना हुआ है वहाँ तक पहुचने के लिए ग्रामिडों को काफी समस्या होती है इसलिए उन्हें कई बार रायपुर मंत्राले में भी यहाँ पर आवेदन निवेदन किया गया था लेकिन बावजूद इसके अभी तक उनके लिए कोई भी सुनवाई नहीं हो पाई है मुख्यमंत्री ने प्रधान मंत्री को पत्र लिखा है अपने मंत्री मंडल के साथ प्रधान मंत्री मोदी से मिलेंगे मुख्यमंत्री भूपेज बगेल इसके लिए वक्त की डिमांड की गई है बतादे मुख्यमंत्री भूपेज बगेल ने अपने सभी मंत्रीयों के साथ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करेंगे इसमें वे पीएम को राज़ के किसानों और उस्तना मिल मजदूरों की समस्याव से अवगत कराना चाहते है प्रधान मंत्री से इस मुलाकात के लिए मुख्य सचिव अमिताब जैन ने प्रधान मंत्री कार्याले को पत्तर लिख करती थी एवं समय निधायत करने का अनुरोथ किया है जैन ने PMO को भेजे गए अपने पत्र में कहा है कि CM भूपेस एवं सभी मंत्री प्रधान मंत्री मोदी के रूबरू होकर के भेट कर धान का उपारजन से संबंधित विशियों पर चर्चा एवं अनुरोथ करना चाहते हैं जैन ने यह भी उलेक किया है कि केंद्री खादिमंत्राले से 36 गड़ में केंद्री पूल अंतरगत सत प्रतिसत अरवा चावल यानि की 61,65,000 तन उपारजन किये जाने का निर्देश प्राप्त हुआ है जबकि विगत वर्स में राज्य से उसना चावल भी लिया जाता रहा है और इस निर्देश को लेकर भी यहाँ पर निवेदन किया गया है नगर निगाय चुनाव को लेकर कि अपडेट है दुर्ग और भिलाई में बनाए गए हैं 30 फिक्स नाके बंदी पॉइंट 150 से अरिक पुलिस जवान यहाँ पर तैनात रहने वाले हैं आचार सहीता लगते दुर्ग पुलिस ने सहर की सुरक्षा विवस्था को बढ़ा दिया है सहर के सभी प्रवेश द्वार पर नाके बंदी पॉइंट्स बना दिये गए हैं यहाँ से होकर सहर में प्रवेश करने वाली सभी वाहनों को चेक किया जा रहा है कोई भी वाहन बिना चेकिंग के सहर म प्रवेश न कर सके इसके लिए जिले में तीस से अधिक स्थानों पर फिक्स नाके बंदी पॉइंट बना दिये गए हैं यहाँ पर 150 से अधिक जवानों की ड्यूटी लगाई गई है सूचना के अनुसार गुरुवार को दुर्ग एसपी बी एन मीडा के निर्देश पर अ निकाय चुनाव को लेकर ही अपडेट है मुख्य मंत्री का कहना है कि चुनावी छेत्र में घूमने नहीं काम करने जाएं चुनाव का जिम्मा प्रभारी मंत्रियों को सौपा गया है तो वही 30 तारिक तक प्रत्यासियों के नाम तै होने वाले हैं दरसल खबर ये है कि नग उपेश बखेल ने चुनाव में काम करने वाले परेक्चकों से कहा है कि चुनावी छेत्र में कोई भी घूमने नहीं बलकि काम करने जाएं राजी उफवन में निकाय चुनाव की तैयारियों को लेकर के बैठक में मुख्य मंत्री ने कहा कि सरकार के तीन साल के जन ही तैसी कारियों को भी लोगों तक पहुचाया जाए पिछले निकाय चुनाव की तरह ही इस बार भी अवे बहतर पुदर्शन करना होगा प्रदेश प्रभारी पील पुनिया ने कहा कि जीत सकने वाले प्रत्यासियों को ही यहां पर टिकट दिया जाएगा दोस्तों आज की खबरों क पसल्सलब बस यह तक था वीडियो गर आपको पसंद आया तो नीचे लाइक बटन है जिसे दबा कर इस वीडियो को आपको बहुत ही छोटा सा लाइक कर देना है नीचे लाल कलर का सब्सकाइब बटन भी दिया है जिसे दबा कर इस चैनल को आपको सब्सकाइब कर लेना है साथी साथ घंटी को दबाकर all notification को भी आपको सलेक करके रख लेना है ताकि प्रतिदिन की महत्वपूर खबरे 36 कर समाचार हम आप तक रोजाना ठीक इसी प्रकार पहुचा सके तो चैनल को सब्सक्राइब करने का ये छोटा स्काम आप लोगों को जरूर से कर लेना है